गाइस नमस्कार, मैं आर के मिश्रा engineers adda पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे बड़ा सस्पेंस बना हुआ है एसएससी ने जिस तरह से शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में नोटिफिकेशंस आउट किया और फिर एग्जाम डेट करा रहा है 2022 वाला, तो बच्चों के मन में क्वेरी भी होगी, ये बात जेन्युइन भी है कि एसएससी ने ऐसा क्यों किया। आपको भी पता है कहीं ना कहीं पीएमओ की गाइडलाइन, पीएम साहब की बातें और एसएससी का की एडिशनल वैकेंसीज को हमने क्रिएट किया, उसके हिसाब से उनको 2022 के एंड तक हमें कुछ ना कुछ करना था, राइट। 2021 में नोटिफिकेशंस आया नहीं था, इस वजह से बहुत कम समय मिला। और देखिए इस नोटिफिकेशंस में उन बहुत फ़ायदा उनको मिलने वाला, एडिशनल बेनिफिट उनको मिलने वाला जो पहले से प्रिपरेशंस SSC JE का कर रहे थे। तो बात यहाँ पे यह होती है, मैं बात बहुत जेन्युइन करूंगा। अगर आप तो एस आरआरबी के लिए प्रिपरेशंस कर रहे हैं तो मैं आपको फैक्ट बताऊं, वैकेंसी तो आउट होगा, बहुत जल्दी होगा, लेकिन सवाल यह है कि अगर स्पैन ऑफ टाइम जो स्टेज वन के लिए टाइम कम मिले या स्टेज टू के लिए टाइम कम मिले तो आप क्या करोगे? तो उनको बेनिफिट मिलेगा जो पहले से प्रिपरेशंस कर रहे थे, राइट। तो ये बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। आरआरबी में आपको भी पता है प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से नंबर ऑफ स्टेजेस होते हैं, सीबीटी वन होता है, सीबीटी टू होता है, फिर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, फिर मेडिकल टेस्ट होता है, ये सारी चीज़ें। तो सबसे बड़ा सवाल है डियर एस्पिरेंट्स कि आप कैसे प्रिपरेशंस को स्टार्ट कर सकते हैं। एसएससी के साथ साथ क्या आपकी आरआरबी का प्रिपरेशन हो सकता है क्या? तो मैं आपको सबसे पहले syllabus पे लेकर चलता हूं, फिर उसके बाद आपको डिसाइड करना है। देखिएगा, देखिए सबसे पहले अगर बात करें मैथमेटिक्स, जो सीबीटी वन आरआरबी का होगा, मैथमेटिक्स होगा, रीजनिंग होगा, जनरल अवेयरनेस। तो जो जनरल अवेयरनेस और रीजनिंग है और आपका जो ये दोनों में कॉमन है। साइंस भी आप SSC JE के लिए पढ़ते हो, आरआरबी के लिए। थोड़ा सा साइंस का लेवल अगर और डीप में चले जाओगे तो आरआरबी के लिए भी काम आ जाएगा। तो सीबीटी वन में आपको मैथमेटिक्स बस एडिशनल पढ़ना पड़ेगा। SSC JE के लिए आप जो पढ़ते हैं वही पढ़िए, बस थोड़ा सा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड को पढ़ लेते हैं तो आपका हो जाएगा सीबीटी वन। लेकिन जब बात करते हैं सीबीटी टू के लिए तो ऑब्वियस बात है सीबीटी टू में आपका मैथमेटिक्स जो आप सीबीटी वन में पढ़ते हैं वही पढ़ना है, और रीजनिंग आप जो उसमें पढ़ते हैं वही इसमें भी पढ़ना है। जनरल अवेयरनेस सेम चीजें हैं, बस ये ये टॉपिक्स आपको पढ़ना है, बाकी जनरल साइंस आपका वही चीज है। फिर उसके बाद आपको ये देखो सीबीटी वन का पूरा का पूरा syllabus है, सीबीटी वन का प्रॉपर कौन कौन से टॉपिक पढ़ना है ये सारी चीजें आपको दी हुई है। सीबीटी टू में देखिएगा जनरल अवेयरनेस है, फिजिक्स और केमिस्ट्री है, फिर बेसिक कंप्यूटर एप्लीकेशन है। आप इनफैक्ट एसएससी के लिए भी कंप्यूटर पढ़ते हैं, थोड़ा सा इसमें लेवल आपको बढ़ाना पड़ेगा अगर पैरेलली करना है आरआरबी क्रैक, राइट। और basic environmental and pollution RRB के लिए पढ़ना पड़ता है। और टेक्निकल एबिलिटीज जो आप civil engineering respected SSC JE के लिए पढ़ रहे हैं वही आपको यहाँ पे भी काम आएगा। तो कुछ एडिशनल एफर्ट लगा करके हम चाहें तो एसएससी के साथ साथ आरआरबी का प्रिपरेशन कर सकते हैं।
ये फायदा या काम तभी आएगा, ये एडिशनल जो आप एफर्ट दे रहे हैं ना, उसका फायदा तभी मिलेगा जब आपका नोटिफिकेशंस बहुत कम समय में आउट हो जाए और प्रिपरेशंस करने के लिए ज़्यादा समय नहीं रहे, क्योंकि इतने बड़े syllabus को प्रिपरेशंस करने में, फिर सिलेक्शंस लेने में, देखो एक होता है प्रिपरेशंस करना, एक होता है सिलेक्शंस को लेना, तो टाइम तो लगता है, फोर टू फाइव मंथ लगती हैं। अब वो टाइम तीन महीने देंगे, डेढ़ महीने देंगे, तो वो टाइम कहाँ से आएगा? तो मेरा जो मानना है इस पे कि ऑडियंस आप अगर चाहो समझदारी दिखाएं तो जैसे साइंस थोड़ा सा पढ़ो तो एक अच्छे लेवल का पढ़ लो, टेक्निकल आप पढ़ ही रहे हैं और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड को पैरेलली आप पढ़ लो अच्छे से, तो मुझे लग रहा है कि आरआरबी और एसएससी अच्छा खासा एक साथ एकोमुलेट होकर के प्रिपरेशंस हो सकता है। और अगर notification short span of time में आए और एग्जाम बहुत जल्दी हो तो वो आपको सीबीटी वन में लीड दिलाएगा। सीबीटी टू में भी ऐसा होगा, क्योंकि इन सब का चांसेस इसलिए भी है कि किसी को भी एक्सपेक्टेशंस नहीं था कि SSC JE इतना जल्दी 2022 का एग्जाम करा देगा। नोटिफिकेशंस का आउट करने का डेट, एग्जाम का डेट बहुत क्लोज था। और इनफैक्ट आरआरबी की भी प्लानिंग चल रही, क्योंकि देखोगे ना आप पैरेलली देखोगे ना तो जब रेलवे मिनिस्ट्री ने भी ट्वीट किया था, रेलवे मिनिस्टर ने भी ट्वीट किया था, पीएमओ ने भी ट्वीट किया था, पीएम ने भी ट्वीट किया था, तो सेम टाइम पे एसएससी ने भी ट्वीट किया, एसएससी ने भी नोटिफिकेशन जारी किया एडिशनल वैकेंसीज का। ये सब दर्शाता है कि सरकार इन सब चीज़ों के पीछे अपने मतलब कि जो मिशन है 2024 वाला, उसके पहले आप लोगों के बीच में एक पॉजिटिव माहौल पैदा करके आपको कहीं ना कहीं गिव एंड टेक वाली बात है कि वो आपको देंगे तो आप उनको देंगे। तो फिलहाल हमें तो अपने काम से मतलब है ना, हमें तो अपने सिलेक्शन से मतलब है। तो गाइज मैं आपको अगेन बता रहा हूँ, आप अपनी प्रिपरेशंस को शुरू कर सकते हैं। मैं इस आर्टिकल का लिंक शेयर कर दूंगा ताकि आपको सीबीटी वन, सीबीटी टू, फिर उसके बाद, अ, सीबीटी वन का syllabus क्या होगा, सीबीटी टू के syllabus क्या होंगे, वो सारी चीज़ें इसमें दिया हुआ है, वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा और आप अपनी प्रिपरेशंस को शुरू कर सकते हैं। मेरा मकसद हमेशा आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना होता है, अवेयर करना होता है और बस यही एक छोटा सा उद्देश्य होता है और कुछ भी नहीं होता है यार। हाँ, रही बात एक इकोसिस्टम में काम करते हैं तो हम लोग लाइव क्लासेस भी चलाते हैं, फ्री में भी चलाते हैं, पेड भी चलाते हैं। तो जिन बच्चों का बजट अलाउ करता है, अफोर्डेबल, मतलब बजट तो बजट की बात ही मत करो, अड्डा का जो एजुकेशन बहुत ही इकोनॉमिकल है, बजट में होता है, सब कुछ दे देते हैं यार। अगर आप आरआरबी जैसे अभी देखो महापैक जिन लोगों ने ज्वाइन कर रखा होगा, SSC JE का सिलेक्शन बैच वैसे नोटिफिकेशन आया, सिलेक्शन बैच उनको फ्री में एक्सेस करने का मिलेगा, टेकर नॉन टेकर। तो अगर आप भी महापैक ज्वाइन करते हो सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल का, तो आपको RRB JE का सिलेक्शन बैच मिलेगा फ्री में, पूरा कंप्लीट सीबीटी वन सीबीटी टू का। वाई नॉट? आपको अगर तैयारी करनी है तो मेरे हिसाब से करने का बेस्ट टाइम है, आप कर सकते हैं।
बट आपको अगर कोई क्वेरी है तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइएगा, A J job update by R K sir, आप वहां पे सर्च कर लेना, जुड़ जाना, फिर आप मेरे से बात कर सकते हैं, किसी भी तरह की समस्या होगी मैं समाधान कर दूंगा, ठीक है। और कोर्सेज को एक्सेस करते समय आपको प्राइस अगर वहां पे की ज़्यादा लगे तो आप कोड यूज कर देना वाई टू जीरो वन, जिसमें आरआरबी का ई बुक मिल जाएगा, आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगा, लाइव बैचेस मिल जाएगा और एसएससी वगैरह तमाम तरह के अपकमिंग एग्जाम के सब कुछ मिल जाएगा। इनफैक्ट बहुत सारे कंटेंट उस पर रिकॉर्डेड भी है, ठीक है। Thank you, thank you, hope you are doing great. Video अच्छा लगा तो यार लाइक शेयर करते रहिए, कोर्स ज्वाइन करना है नहीं करना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है बेटा, ठीक है। और बुद्धि और विवेक का यूज करिए और प्रिपरेशन को स्टार्ट करिए। और इस बार तुम्हें कुछ करना है यार 2022 में, हम उन एस्पिरेंट्स को कुछ करवाना चाहते हैं जो बिलो द एवरेज हैं या एवरेज हैं या मॉडरेट रेंज में। टॉपर तो कर देंगे, अच्छे आईक्यू वाले तो कर देंगे यार, हम नीचे वालों को ऊपर उठाना चाहते हैं। हमारा थॉट प्रोसेस ये है दोस्तों, आप उसमें हमारा सहयोग करिए, ठीक है। Thank you. Mechanical aspirants अगर फ्री में क्लास एक्सेस करना चाहते हैं तो शाम को 4 बजे जरूर रुकिएगा, ठीक है। Thank you.